Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दिन है आज मंगलवार और सुबह के छः बज रहे हैं। तो बस मेरे किचन की ड्यूटी स्टार्ट हो गई है सुबह सुबह। तो सबसे पहले यहाँ पे दाल रख रही हूँ। तो जब दाल बनाना होता है ना तो मुझे थोड़ा सा जल्दी करना होता है, मतलब दाल सबसे पहले रखना होता है। जब निमोना बनाना होता है ना तो थोड़ा सा रिलैक्स रहती हूँ कि सिर्फ निमोना ही बनाना है और चावल रोटी। लेकिन जब दाल बनानी होती है तो दाल बनाना, फिर उसी कुकर में जो है चावल रखती हूँ, तो इसलिए थोड़ी सी जल्दबाजी होती है और दाल होने में थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है। तो दाल इधर रख दिया है और इधर अभी चाय रख दे रही हूँ। सुबह का वही बस पानी पीना, झाड़ू लगाना, ब्रश करना, यही सब हुआ है। आजकल एक्सरसाइज नहीं कर रही हूँ, इतनी ठंड है ना कि बिल्कुल हिम्मत ही नहीं होती है कि एक्सरसाइज करूँ रूम में बैठ के। और होता ये है कि सोते हम लोग उस वाले रूम में हैं, तो जो है ब्लोअर उसी में हीटर रखा हुआ है, इधर तो है नहीं। तो बिना हीटर के योगा एक्सरसाइज करना मतलब वही है कि शॉल या कैप हटाने का बिल्कुल मन ही नहीं कर रहा है। और योगा एक्सरसाइज करने का मतलब कि शरीर थोड़ा सा ढीला ढाला रहे, फ्री रहे, तभी करने में सही रहता है। इतना सारा कुछ स्वेटर वगैरह इनर पहन के तो पूरा जैसे अपना शरीर बंधा बंधा सा लग रहा है। इतनी ठंड हो रही है कि मन नहीं कर रहा है, तो इस वजह से अभी मैंने ना छोड़ रखा है। वैसे अब दिक्कत मुझे हो रही है, लेकिन वही है सुबह तो मन नहीं करता है। सोच रही हूँ शाम का स्टार्ट कर दूँ, शाम को थोड़ा सा आधा घंटा टाइम निकाल के किया करूँ, एक्सरसाइज कर लूँ। योगा तो नहीं हो पाएगा, योगा तो अब जो है वो स्टार्ट होगा, थोड़ी सी ठंड कम होगी तभी स्टार्ट होगा। तो बस इधर दाल रखा मैंने और चाय बनाई, फिर जो है सब्जी डाल दी है कढ़ाई में मूली की। तो आज मैं मूली की सब्जी बना रही हूँ और आटा भी लगा लिया। और इधर जो है ना ये टमाटर का चोखा बनाऊंगी, तो उसके लिए टमाटर एक पैन में थोड़ा सा तेल डाला है और टमाटर डाल के नमक डाल दे रही हूँ। और दाल तब तक हो गया है तो उसी कुकर में जो है चावल भी रख दे रही हूँ। और यहाँ पे आज दाल मैंने बिल्कुल सादा बनाया हुआ है, कुछ भी नहीं डाला है। ऐसे जैसे टमाटर, प्याज, लहसुन, मिर्च सब कुछ कट करके डाल देती हूँ, तो आज कुछ नहीं डाला है। तो आज ना इसे फ्राई करूँगी जीरा और हींग से। तो इसमें पैन में जो है घी डाल दिया है और इसी में जीरा हींग डाल दूँगी। इधर मूली की सब्ज़ी जो है चलाते जा रही हूँ। मूली ना दो तीन दिन से मैंने मंगा के रखा हुआ था, आ, बनाना था पराठा, लेकिन पराठा नहीं बन पाया। तो बस दो तीन दिन बाद आज सोचा कि सब्ज़ी बना देती हूँ, नहीं फिर ये रखे रखे ख़राब हो जाएगा। और इस वजह से ना उसको होने में थोड़ा सा टाइम लग गया। ऐसे एकदम ताज़ी मूली रहती है ना तो जल्दी हो जाती है, गल जाती है, लेकिन ये थोड़ा सा दो तीन दिन पुराना हो गया था तो इसको टाइम लगा होने में।
दाल फ्राई कर दिया है मैंने, ऊपर से थोड़ा सा धनिया उसमें डाल दिया था, जीरा, हींग और हरा धनिया। इधर जो है टमाटर हो गए हैं तो इनको मसल लिया है मैंने और इसी में प्याज, धनिया, लहसुन, अदरक, मिर्च ये सब कट करके डाल दिया। तो मूली मुझे लगा ना कि सब्ज़ी थोड़ी सी कम हो जाएगी तो दोनों रहेगा। और दूसरी चीज़ की पता नहीं सबको पसंद आएगी कि नहीं, बहुत कम ही बनाती हूँ सीज़न में, पूरे सीज़न में एक या दो बार बनता है बस यही, ऐसा नहीं है कि हमेशा बनाती हूँ। लेकिन बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी थी, बहुत ही टेस्टी बनी थी। मैंने ये सोच के चोखा बनाया था कि अगर बहुत अच्छा नहीं बनेगा तो ये चोखा रहेगा तो साथ में मतलब सब लोग खा लेंगे। लेकिन फिर ये बोलने लगे कि चोखा की तो ज़रूरत ही नहीं थी, सब्ज़ी खुद ही बहुत टेस्टी बनी थी, बहुत अच्छी लग रही थी और सच में मुझे भी बहुत अच्छी लगी। वैसे भी मैं मूली की सब्ज़ी या पराठा कुछ भी हो बहुत मन से खाती हूँ। ये मूली के पत्तों की सब्ज़ी तो हमेशा बनाती हूँ, लेकिन इस तरह मूली की सब्ज़ी बहुत कम बनाती हूँ। तो बस आटा लगाया ही था, रोटी बना लिया और अभी इनको दे दे रही हूँ यहाँ पे ये खाना निकाल के। और इनके जाने के बाद आ गई हूँ इधर बेडरूम में। तो और रोटी सारी ना अभी मैंने नहीं बनाई है, तो पापा जब खाएंगे तो तभी बनाऊंगी। अभी तो मैंने उनको चाय दी है, तो ठंड में उनका भी हाल वही है। जब हम लोग का ये हाल है तो जो लोग बुज़ुर्ग हैं उनका तो हाल ज़्यादा ही ख़राब हो जाता है, वो रूम से निकलते ही नहीं है। सुबह एक बार मैं उनको चाय दे देती हूँ, फिर वो आठ सवा आठ बजे के करीब ब्रश करते हैं। वही ये जब जाते हैं, कभी इनके जाने से पहले या इनके जाने के बाद ब्रश वगैरह करते हैं, उसके बाद दोबारा वाली चाय पीते हैं, उसके बाद फिर खाना खाते हैं। तो वही रोटी बाकी है अभी बनाना है। तो इधर ये कपड़े कल मैं छत से उतार के ले आई थी ना, ऐसे ही रखा रह गया, इसको मोड़ नहीं पाई। तो अभी मैंने कपड़े वगैरह मोड़ के सारे रख दिए हैं। और कपड़ों का भी क्या हो रहा है ना कि अगर कपड़े बाहर रखे हैं तो पता ही नहीं लग रहा है कि कपड़े गीले हैं कि सूखे हैं, इतनी ज़्यादा मतलब बिल्कुल ठंडे ठंडे कपड़े हैं। तो इस समय अच्छा यही है कि सारे कपड़े जो भी सूखे हो ना तुरंत के तुरंत मोड़ के और अलमारी में अंदर रख दिया जाए तो कुछ उसमें गर्माहट रहती है, नहीं तो बाहर तो कपड़े बिल्कुल ठंडे हो जा रहे हैं। तो बस कपड़े वगैरह रखने के बाद यहाँ पे बेडशीट ये सब भी सही कर दिया। तो इसमें सिर्फ टीवी देखते टाइम आजकल हम लोग बैठ रहे हैं, शाम को वही, सुबह तो नहीं, शाम के टाइम वही क्राइम पेट्रोल चलता है, एक दो सौ या कभी तीन हो जाता है। ये जल्दी आ जाते हैं, तीन हो जाता है, नहीं दो सौ तो रेगुलर है, नियम है। तो ये रेगुलर देखते हैं। मुझे कभी-कभी जो अच्छा लगता है तो मैं भी देख लेती हूँ, नहीं तो फिर मैं अपना काम भी बीच-बीच में वही करती रहती हूँ। बीच में अगर इंटरेस्टिंग रहता है तो देखती भी रहती हूँ।
तो बस वो सब सही करने के बाद झाड़ू लगाया मैंने रूम में और अभी आ गई किचन में तो रोटी बना के वही पापा को दिया। तो सारी रोटियाँ मैंने साथ के साथ बना ली और अभी कर ले रही हूँ किचन की क्लीनिंग। तो कढ़ाई में जिसमें मैंने सब्ज़ी बनाई थी ना, ऐसे ही रखी हुई है, अभी खाली नहीं किया है क्योंकि अभी ना खाना मतलब वही मुझे और तन्मय को दोपहर वाला खाना जैसे बाद में खाना है तो फिर से गर्म करना पड़ेगा, तो इस वजह से मैंने खाली नहीं किया है। और मंजू आंटी का भी वही होता है, बहुत लेट आती हैं, सुबह तो बहुत लेट करके आती हैं और मैं बोलती भी नहीं हूँ कि ठंड थोड़ा कम हो जाए तभी फिर अगर लेट आएंगी तो कहूँगी। अभी क्या कहना, जब किसी से काम हो ही नहीं पा रहा है तो सबका अपना अपना काम रहता है, घर के भी कुछ काम होते हैं तो वो निपटा के ही आएंगी। तो किचन का काम ख़त्म करके जो बर्तन वगैरह थे, सिंक वगैरह धुला और अभी आ गई हूँ इस वाले रूम में तो थोड़ा सा हाथ सेक ले रही हूँ कि थोड़ा सा गर्म हो जाए। हाथ पानी में डालने के बाद ना बिल्कुल जो है ठंडे हो जा रहे हैं। तो बस इस रूम को भी सही कर ले रही हूँ। और ये रूम ना अभी <laughs> जैसे लगता है कि वो हो जाता है कबाड़ खाना टाइप का लगता है। इसमें कपड़े जो धुलने होते हैं वो भी कपड़े इधर उधर पड़े रहते हैं, जो साफ़ हुए कपड़े सूखे नहीं रहते हैं उसको भी मैं इसी में चेयर पे और एक रस्सी बांधी है उस पर ऐसे फैला के रखती हूँ कि इसमें सूखते रहते हैं। और जो पहने हुए कपड़े ये जो पहने रहते हैं निकालते हैं तो कुछ हैंगर पे और कुछ शॉल वगैरह होते हैं तो वो भी टॉवेल जो नहीं सूखे हैं वो सब भी इसी रूम में। तो ये ही रूम इस समय जो है ना ठंड का सबसे बड़ा वो बना हुआ है, सहारा है, मतलब इसी में आके बैठना उठना खाना पीना सारा कुछ इसी में हो रहा है। तो गंदा भी हो गया है बेडशीट वगैरह, मतलब ये हो रहा है ना कि धूप अच्छी हो तो गद्दे वगैरह निकाल के थोड़ा सा धूप में दिखा के तब इसको अच्छे से झाड़ा जाए, लेकिन फ़िलहाल धूप तो है नहीं तो मैंने बेडशीट वगैरह झाड़ के अच्छे से कंबल मोड़ ओढ़ के रख दिया है और अभी झाड़ू लगा दे रही हूँ। इसमें पोछा तो लगाती नहीं हूँ, इसको सीधे धो ही देती हूँ, लेकिन अभी धोने लायक भी नहीं है, धो दूँगी तो पूरे दिन ये सूखेगा ही नहीं, तो उसके लिए भी धूप का ही वेट करना है। झाड़ देती हूँ ना तो साफ़ हो जाता है। हफ्ते में एक दिन तो इसको धो ही देती हूँ, मतलब ये नहीं है धूप हो या ना हो, हफ्ते में एक दिन। और अगर अच्छी धूप हो जाती है तो हफ्ते में दो दिन तीन दिन धुल देती हूँ, लेकिन इधर तो हफ्ते में एक ही दिन हो पा रहा है। तो उधर का काम ख़त्म करके आ गई हूँ इस रूम में, तो यहाँ पे डस्टिंग कर ले रही हूँ। जो डेली यूज वाले टेबल ड्रेसिंग ये सब होते हैं ना, बहुत ज़्यादा डीप क्लीनिंग तो आजकल हो नहीं रही है, लेकिन जो रोज़ का होता है रूटीन वो तो होता ही है। तन्मय का रूम ऐसे ही छूटा हुआ है, झाड़ू मैं लगा देती हूँ। अभी वो उसी रूम में है बैठा हुआ पढ़ाई कर रहा है, तो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब मैं नहीं करती हूँ। और वो खुद से ही ना बोलता है कि मैं खुद से कर लूँगा पढ़ाई करने के बाद, तो मैं भी छोड़ ही देती हूँ कि ठीक है अभी जब तक घर पे हो अपने हिसाब से कर लो, जब चले जाओगे स्कूल वगैरह तो फिर मैं अच्छे से करूँगी। तो बस पोछा लगाने के बाद मैं नहाने चली गई।
और अभी नहा के आ गई हूँ तो कपड़े किसी और के तो नहीं धुले हैं, बस मेरे ही कपड़े जो मैंने स्वेटर शॉल सब पहना हुआ था उन सबको धुल दिया है। और धूप बिल्कुल भी नहीं निकली है, देख रहे हैं आप, उजाला टाइप का बस हुआ है हल्का हल्का, धूप नहीं है। और ये भी ना करीब एक आध घंटे बाद फिर ज, आ, मतलब सुबह वाला मौसम हो गया था, तो ठंड ना दिन पे दिन बढ़ती ही जा रही है। तो बस सारे कपड़े वगैरह मैंने डाल दिए हैं। और अभी ये जो है रात का टाइम है, तो यहाँ पे मैं रात का खाना बना रही हूँ। शाम को वही चाय और नाश्ता जो शाम का होता है वो सब हुआ, और कुछ काम काम तो वही दिन भर ही होते हैं, छोटे मोटे कुछ न कुछ काम अटके ही रहते हैं। सुबह और रात का काम हम लोग का थोड़ा सा ज़रूरी वाला होता है, बीच में ऐसा भी नहीं है कि हम दिन भर आराम करते हैं, छोटे मोटे काम पूरे दिन चलते रहते हैं। तो बस यहाँ पे मैं बना रही हूँ ये मटर पनीर की सब्ज़ी। तो बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ क्योंकि ठंड ना इस टाइम तक बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। और मुझे ना सुबह के टाइम पता नहीं क्यों मुझे सुबह के टाइम ना ठंड जैसे लगता है कम लगता है और शाम के टाइम ज़्यादा। अब या तो सुबह की जल्दबाजी रहती है मुझे खाना पीना या काम की इस वजह से या क्या, लेकिन मुझे सुबह बहुत ज़्यादा ठंड नहीं लगती है और शाम के टाइम ना मेरी हालत बिल्कुल ख़राब हो जाती है। तो बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी, बस जल्दी जल्दी मैंने यहाँ पे सब्ज़ी बनाई। तो मसाले वगैरह डाल दिए थे और मसाले भुन भी गए हैं। तो यहाँ पे इसमें गर्म पानी डाल दिया है और एक तरफ ना मैंने वो काढ़ा रखा हुआ है, क्योंकि चाय भी ना आजकल हम लोग चार बार पाँच बार ऐसे हो जा रहा है ठंड की वजह से। तो लास्ट में फिर इन्होंने बोला कि एक कप और चाय पीने का मन करा है खाने खाने से पहले, मतलब एक कप और चाय मिल जाए तो अच्छा है। तो मैंने बोला ठीक है बनाऊंगी, मगर दूध वाला नहीं बनाती हूँ, ये काढ़ा बनाती हूँ, ये पीने के बाद थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और इधर पानी डालने के बाद गरम मसाला और नमक डाल दिया था, तो सब्ज़ी हो गई है। और अभी जो है यहाँ पे पूड़ियाँ तल ले रही हूँ। तो मटर पनीर की सब्ज़ी या फिर पनीर की कोई भी सब्ज़ी मैं बनाऊँ तो उसके साथ जो है ना सबको पूड़ियाँ ही पसंद आती हैं। एक बार मैंने सोचा पराठे बना लेती हूँ, लेकिन फिर ये बोले कि नहीं पूड़ियाँ ही बना दो। पराठे या पूड़ियाँ कुछ भी, मतलब कोई वो नहीं है, लेकिन पूड़ियाँ थोड़ी सी जल्दी बन जाएंगी। तो बस यहाँ पे पूड़ियाँ तल ले रही हूँ, उसके बाद सबको खाना दे दूँगी। और यहाँ पे देखिए ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनी है और तन्मय को बहुत आज वाली सब्ज़ी पसंद आई, उसको बहुत अच्छी लगी। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब।